हेलो फ्रेंड्स, मैं सीमा मलकानिया, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ये डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। ये डिज़ाइन एक केबल है, केबल का डिज़ाइन है ये, और ये ना मैं एक लेडीज़ जैकेट बना रही हूँ, उसमें मैं ये डिज़ाइन जो है वो डाल रही हूँ। तो ये मैं आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। और इसका ये जो है वो साइड का पार्ट है, फ्रंट पार्ट है, एक पार्ट है ये। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमें 19 के मल्टीपल में फंदे चाहिए होते हैं। 19 प्लस 19 प्लस आप 4 फंदे और उसमें ऐड कर लें, 19 19 करके ऐड करें और उसमें आप 4 फंदे जो हैं वो और उसमें ऐड कर लें, जो कि आपकी एज स्टिच के लिए होंगे। यहाँ पर हमें एक एक फंदा चाहिए होता है और इसके लिए हमें 18 फंदे चाहिए होते हैं। तो इसमें बीच में हमें एक एक फंदा यहाँ पे चाहिए। तो इस करके ये डिज़ाइन जो है 19 फंदों के साथ चलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं इसको कैसे बनाना है। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। तो आइए शुरू करें। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए फ्रेंड्स आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, नहीं तो आपसे बीच में कहीं भी गलती हो सकती है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए और अच्छे से समझ आ जाएगा आपको कि कैसे ये बनाना है। तो आपको बीच में बार बार पूछना नहीं पड़ेगा कुछ भी और कोई परेशानी भी नहीं आएगी। और तो फ्रेंड्स इस डिज़ाइन को बनाने के लिए ना हमें इस तरह से जो स्टिच होल्डर होता है ना, ये पिन होती है, इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी, या आप एक एक्स्ट्रा सिलाई अपने पास रख लें, इसकी हमें बीच में ज़रूरत पड़ेगी। जब हम केबल के फंदों को ट्विस्ट करेंगे तब हमें इनकी ज़रूरत पड़ेगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने यहाँ पे कुछ फंदे जो हैं इसमें डाले हैं। मैं यहाँ पे दो केबल आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमने जो पहले फंदे हैं ना, इनको हमने इस तरह से सीधे बुनना है। ये हमारे एज स्टिच है। मैं यहाँ पे दो फंदे लेके चली हुई हूँ साइड पे, जो हमारे कॉर्नर पे फंदे हैं ना, उनको दोनों को हमने सीधा बुनना है। और उसके बाद जो अगला फंदा है उसके लिए हम यहाँ पे धागे को अपनी तरफ करना है और यहाँ पर अब हमने एक आ, सिंगल फंदा जो है इसको उल्टा बुनना है। यहाँ पर उल्टा बुन लिया। उसके बाद हमने यहाँ पर एक जाली डालनी है ऐसे घुमा के, इस तरह से। देखिए ये फंदा है ना, ये धागा है हमारा, इस तरीके से हमने यहाँ पे जाली डालनी है उल्टे फंदे के साथ। उसके बाद हम दो फंदे यहाँ पर उल्टे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ को, फिर दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे उल्टे, सॉरी सीधे, फिर धागा अपनी तरफ को, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, यहाँ पर दो फंदे सीधे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो हमारे ये एस स्टिच, दो फंदे हमारे एस स्टिच के थे, उसके बाद हमने एक फंदा बुना, उसके बाद हमने यहाँ पे अठारह फंदे जो हैं उनको दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, उसके बाद फिर हम दो उल्टे। तो यहाँ पे देखिएगा ये कितने फंदे हमारे हो जाते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो यहाँ पर नौ आएंगे अभी। अब दो फंदे यहाँ पे सीधे और दो फंदे उल्टे। तो ये हमारा अब तक हमने जितना बनाया इसको अब हमने ये दो फंदे छोड़ने के बाद बाकी सारा हम रिपीट करेंगे। अब आगे हमने जो हमारा ये फंदा आएगा, अब हमने यहाँ पे जाली डालनी है। ये हमारी बीच में डब्बी आएगी, तो एक हमने जाली डाल ली धागे को अपनी तरफ को ऐसे घुमाते हुए। अब एक फंदा उल्टा, फिर एक जाली डालेंगे। इस उल्टे फंदे के साथ हम दोनों तरफ जाली डालेंगे और आगे फिर दो फंदे उल्टे, सेम रिपीट करेंगे वही, दो सीधे, धागा अपनी तरफ को, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, अब धागा अपनी तरफ को, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ को, दो फंदे उल्टे, फिर दो फंदे सीधे। अब यहाँ पर दो फंदे उल्टे। अब ये हो गए हमारे फिर से अठारह फंदे यहाँ पर। अब ये आगे हम एक जाली डालेंगे जो हमने यहाँ पे कॉर्नर पे डाली थी, सेम वही रिपीट करेंगे हम। यहाँ साइड पे हम हाफ डब्बी जो है वो डालेंगे। उसके बाद धागे को हम पीछे करेंगे और लास्ट वाले दो फंदे हमारे सीधे चलेंगे, ये कॉर्नर वाले दो फंदे सीधे चलेंगे। अब हमने उल्टी सिलाई में फ्रेंड्स इसकी दूसरी सिलाई जो है इस डिज़ाइन की, जो फंदे हमें जैसे दिख रहे हैं वैसे बनाना है। तो फर्स्ट के दो फंदे जो हैं ये हमारे उल्टे हैं, उसके बाद अगला फंदा भी हमारा उल्टा ही होगा। उसको जो हमने इधर को उल्टा बनाया है, रॉन्ग साइड भी हमने उसको उल्टा ही बनाना है। जो जाली है वो भी हमारी उल्टी ही बनेगी। उसके बाद आगे हमारे दो फंदे सीधे हैं, जो हमने उधर को उल्टे बनाए थे वो इधर को अब सीधे हो जाएंगे। तो जो उल्टे सीधे फंदे हैं उनको आपने वैसे ही बनाना है, दो उल्टे, दो सीधे, धागा अपनी तरफ को, दो उल्टे, फिर दो सीधे, फिर धागा अपनी तरफ को, यहाँ पे दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं तो ये दो फंदे उल्टे बनाएंगे। फिर धागा पीछे, यहाँ दो फंदे सीधे हैं। अब धागा अपनी तरफ को, आगे के दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। अब ये यहाँ पर हमारी जो केबल के फंदे हैं वो यहाँ ख़त्म हो जाते हैं। उसके बाद देखिए आगे जाली का फंदा है तो धागा अपनी तरफ को करना है, जाली का फंदा भी उल्टा बनाना है और जो एक बीच में फंदा है वो भी हमने उल्टा बनाना है। ये सारे फंदे उल्टे ही चलेंगे। उसके बाद धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे हमारे यहाँ पे उल्टे हो गए। उसके बाद दो फंदे सीधे, धागा आग अपनी तरफ को, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा आगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, यहाँ पे दो फंदे सीधे। अब देखिए आगे जाली वाला फंदा आ रहा है, ये हमने उल्टा बनाना है। उसके साथ का जो फंदा है वो भी उल्टा ही बनाना है और लास्ट के जो फंदे एज स्टिच के हैं वो भी हमारे सारे उल्टे उल्टे ही जाएंगे। तो यहाँ पर लास्ट में हमारे देखिए यहाँ पर चार फंदे उल्टे हो जाते हैं। अब इसकी राइट साइड पे आगे हैं और इसकी थर्ड रो में, तो देखिए फ्रेंड्स थर्ड रो कैसे बुननी है। फर्स्ट फंदे को हम ऐसे स्लिप करेंगे, उसके बाद एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर आगे देखिए धागे को अपनी तरफ करना है और ये फंदा हमने एक फंदा उल्टा बुना था पहले भी, अभी भी उल्टा ही बुनना है। जो जाले वाला फंदा है उसको भी हम उल्टा बुन लेंगे। अब हमारे यहाँ पे दो फंदे उल्टे हो जाएंगे। अब धागे को अपनी साइड ही रखना है, आगे की तरफ रखना है और एक फंदा ऐसे घुमा के हमने एक जाली डालनी है यहाँ पे। आगे दो फंदे उल्टे, ये वैसे ही चलेंगे जैसे पहले बनाए थे, दो सीधे दो उल्टे। फर्स्ट रो में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है क्योंकि फर्स्ट में जब आप डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे ना तब थोड़ा समझना है, बाकी तो जैसे दिखेंगे वैसे ही हमने बनाने हैं। और जो जाली जाली के फंदे जाएंगे वो सारे फंदे हमारे उल्टे उल्टे ही जाएंगे। दो सीधे दो उल्टे दो सीधे, यहाँ पे दो उल्टे, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारी जाली आ गई है ना। ये फ्रेंड्स देखिए आपने कैसे रिपीट करना है ये सारे का सारा। ये कॉर्नर पे हमने हाफ एक ही जाली डाल रहे हैं हम यहाँ पर, ठीक है, और बीच में हम दोनों तरफ जाली डाल रहे हैं यहाँ पे। तो आपने जैसे ये बनाया, फिर एक ये जाली बनाई, ये डब्बी बनाई बीच में इस तरह से, एक फंदे के दोनों तरफ जाली डली है। फिर 18 फंदे हमारे उल्टे सीधे चले हैं। फिर आपने ऐसे ही, क्योंकि आपका प्रोजेक्ट बड़ा होगा तो उसमें आपने ऐसे ही आगे को ये डब्बियाँ डालते जाना है। अब हमारी यहाँ पे साइड पे हमने हाफ डब्बी ली है तो इसमें हम एक ही जाली डाल रहे हैं इस तरह से। अब ये दो फंदे उल्टे, एक जाली, दो फंदे उल्टे, लास्ट में एज स्टिच के दो फंदे सीधे हैं हमारे पास। ये उल्टी सिलाई सेम वैसे ही है। ये फर्स्ट फंदे को हम पर्लवाइज स्लिप करेंगे, उसके अगले फंदे को उल्टा बुनेंगे और फिर से हम यहाँ पे आगे तीन फंदे उल्टे ही बुनेंगे। ये तीन फंदे हमारे उल्टे हो गए। अब धागा पीछे, अब जैसे फंदे आपको ये दिख रहे हैं वैसे ही आपने बनाने हैं, दो सीधे दो उल्टे, दो सीधे दो उल्टे, और जाली से बड़ा हुआ जो जितने फंदे हैं वो सब के सब उल्टे ही बनेंगे दोनों तरफ से। तो आप इस तरीके से इनको बना लीजिए इस रो को। अब फ्रेंड्स आ जाते हैं इसकी हम पांचवी सिलाई में, फिफ्थ रो में। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही सिंपल है। पहले फंदे को ऐसे स्लिप करना है हमने और उसके बाद एक फंदा सीधा बुनना है, धागे को आगे करना है। अब हमने यहाँ पे तीन फंदे उल्टे बुनने हैं, एक दो तीन। अब यहाँ पर फिर हम एक जाली डालेंगे ऐसे घुमा के। अब आगे दो फंदे उल्टे दो सीधे, बस ये वाले हमारे ऐसे ही जाएंगे। अब इनको आप आगे तक यहाँ तक बुन लीजिए। अभी देखिए ये बुन लिए हमने दो उल्टे दो सीधे और दो उल्टे तक लास्ट तक, ठीक है। उसके बाद अब आ जाती है हमारी जाली वाली डब्बी ये बीच में। तो यहाँ पर हम फिर से एक जाली यहाँ पे डालेंगे और आगे के सारे फंदे यहाँ पे, ये पांच फंदे हैं, इनको उल्टा बुनेंगे। एक दो तीन चार पाँच, पांच फंदे उल्टे हो गए। उसके बाद फिर एक जाली हम इधर को डालेंगे यहाँ पे। अब फिर से दो उल्टे दो सीधे, दो उल्टे दो सीधे, बस ऐसे ही हमने जो आगे वाले हैं इनको एंड तक यहाँ तक हमने बुनना है। अब ये देखिए यहाँ पे हम आगे फिर जाली के पास, तो यहाँ फिर हम एक जाली डालेंगे यहाँ पर और आगे के तीन फंदे जो हैं इनको उल्टा बुन लेंगे।
और दो फंदे एस स्टिच के हैं, इनको हम सीधा बुन रहे हैं, तो इनको हम सीधा बुन लेंगे यहाँ पे इस तरीके से। अब उल्टी सिलाई पूरी ऐसी ही जाएगी, ये सारे उल्टे सीधे फंदे ऐसे ही होंगे और जितने भी ये जाली से बने हुए फंदे हैं ये सारे के सारे हमारे यहाँ एस स्टिच के दो फंदे हैं, ये भी उल्टे जाएंगे। और उसके बाद हमारे देखिए यहाँ पे ये चार फंदे हो गए हैं, छह फंदे ये सारे उल्टे हैं। यहाँ पर हमारे भी ये सात फंदे हो गए हैं, तो सारे के सारे उल्टे हैं। और यहाँ पर भी छह फंदे हैं, तो ये सारे हमारे उल्टे हैं और बीच के दो उल्टे दो सीधे हैं। तो इस तरीके से आप इसकी सिक्स्थ रो को कंप्लीट कीजिए। तो फ्रेंड्स सिक्स्थ रो जो है हमारी ऐसे कंप्लीट हो गई। अब इसकी हम सेवन्थ रो में आ जाते हैं, सातवीं सिलाई में आ जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहले फंदे को पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, उसके बाद अगले फंदे को हम सीधा बुनेंगे। उसके बाद देखिए अब हमारे पास ये चार फंदे हो गए, इन चार फंदों को हमने उल्टा बुनना है। एक, दो, तीन, चार। अब हमने यहाँ पे जाली डालनी है, ये देखिए। उसके बाद अगले दो फंदे उल्टे, ये वैसे ही चलेंगे जैसे हमारे चल रहे हैं अब तक। ये फ्रेंड्स आप ऐसे बनाइए। अब देखिए फ्रेंड्स आगे हम यहाँ जाली के पास, तो ये देखिए यहाँ पर हम फिर से एक ऐसे जाली डालेंगे और बाकी यहाँ जाली तक हमारे ये सात फंदे हैं, इनको हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, ये सात। अब हम फिर से यहाँ एक और जाली डालेंगे ऐसे और अगले दो फंदे उल्टे बुनेंगे। बाकी अगली जाली तक हम इन दो उल्टे दो सीधे फंदे ऐसे यहाँ तक बुनेंगे। अभी देखिए हम फिर से यहाँ लास्ट में जाली के पास आ गए, तो यहाँ पर ऐसे जाली डालेंगे घुमा के, ठीक है। ऐसे फ्रेंड्स देखिए इस तरह से अपनी तरफ को धागा करके फिर घुमा के ऐसे जाली डालेंगे और अगले ये चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। चार फंदे उल्टे हो गए, बाकी लास्ट में जो हमारे स्टिच है इनको हम ऐसे सीधा सीधा बुन लेंगे। तो इस तरह से हमारी ये सात सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। ये रॉन्ग साइड पे है एट्थ रो जो है इसकी, तो ये हम वैसे ही कंप्लीट करेंगे। जितने ये जाली वाले फंदे हैं ये सारे यहाँ एस स्टिच से लेके और जाली तक उल्टे उल्टे बुनेंगे। उसके बाद दो फंदे सीधे, दो उल्टे, दो सीधे ऐसे करके हैं। फिर अगले वाले ये सारे फंदे हमारे उल्टे हैं, यहाँ पे, अ, अ, कितने नौ फंदे हमारे पास हो जाते हैं। फिर एंड में भी हमारे यहाँ पे सारे फंदे उल्टे उल्टे हैं और बाकी ये उल-, दो, दो सीधे दो उल्टे करके ही ऐसे ही चलेंगे। तो ऐसे हमारी ये एट्थ रो कंप्लीट हो जाएगी। फिर हम आगे आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड्स अब देखिए हम आ जाते हैं इसकी नाइन्थ रो में। नाइन्थ रो को देखिए हमने किस तरह से बुनना है।
ये दो फंदे स्टिच किए, इनको ऐसे बुना, एक को स्लिप किया, एक को बुन लिया। उसके बाद धागा आगे करा हमने। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये जो हमारे फंदे हैं इनको अब हमने यहाँ पे घटाना शुरू करना है। यहाँ पे हमारी डब्बी क्लोज होएगी और केबल जो है वो हमारी बनेगी। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से यहाँ पे ये फंदे जो हैं इनको तो हमने इस तरह से यहाँ पर तीन फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। अब आगे यहाँ पर जो जाली के साथ वाला फंदा है ये दोनों, इनको हमने यहाँ पर एक साथ ऐसे दोनों को एक साथ बुन लेना है। यहाँ पर अब हमने घटाना शुरू कर दिया, ठीक है। उसके बाद एक फंदा हम यहाँ पे उल्टा बुनेंगे। अब यहाँ पर हम रुकेंगे और जो हमारा ये हमने जो ये लिया है स्टिच होल्डर, हमारी ये जो पिन है इसकी जगह आप सिलाई भी ले सकते हैं। और यहाँ पर आप बड़ी पिन आपके पास हो ना, सेफ्टी पिन, उसका भी आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब हमने ये एक फंदे को हमने यहाँ पे बुन लिया, उल्टे फंदे को एक को बुन लिया और एक फंदे को हम यहाँ पर इस तरह से उतारेंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये आठ, ये आठ फंदे हमने इस पिन पे उतार लिए। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, एक फंदा हमने उल्टा इस सिलाई पे बुन लिया था तो हमने एक फंदा यहाँ पे उल्टा छोड़ दिया। ये यहाँ पे देखने वाली चीज है, थोड़ी सी समझने वाली। एक फंदे को हमने उठा लिया उल्टे को और एक फंदा उल्टा हमने यहाँ पर छोड़ दिया। तो यहाँ पर हमने ऐसे घुमा के ले लेना है। अब हमने ये दो फंदे यहाँ पे उल्टे करने हैं, तो एक हमारा यहाँ पे है उल्टा जो हमने बुन लिया था और एक हम यहाँ पे इसको बुनेंगे। यहाँ पर देखिएगा ये, ये उल्टा फंदा हमने यहाँ पे बुन लिया। उसके बाद धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। अब आप धागा आगे, दो फंदे उल्टे, उसके बाद धागा पीछे, दो फंदे सीधे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी दो फंदे उल्टे हैं ना लास्ट में हमारे पास, तो धागा आगे और एक फंदा उल्टा हमने यहाँ पे बुन लिया। अब आप यहाँ पे देखिए, एक फंदा हमने इस तरफ को उल्टा उठाया है और एक फंदा इस साइड को उल्टा उठाया है। तो यहाँ पर ये एक फंदा हमने यहाँ पे बुन लिया और एक फंदा हमारा यहाँ पे रह गया। तो अब ये जो फंदे हैं ना, इनको हमने इस सिलाई पे यहाँ पर इसके साथ पिरो लेना है। जहाँ हमको बुनते हुए जा रहे हैं, जो एक फंदा हमने नहीं बुना, उसके बाद हमने इन फंदों को यहाँ पे इस सिलाई पे ऐसे ले लेना है, इधर डाल देना है, ऐसे ट्विस्ट कर देना है, क्योंकि ज़्यादा फंदे हैं ना तो आप एक सिलाई से नहीं कर सकते, इसलिए हमें दूसरी सिलाई की यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे स्टिच होल्डर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप यहाँ पे बड़ी पिन का कर सकते हैं या आपके पास सुई जो होती है ना, जो स्वेटर सिलने वाली सुई होती है, आप उसको भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पे ये फंदे इस तरह से यहाँ पे घुमा के ले लिए, ठीक है। अब हमने क्या करना है, देखिए एक उल्टा फंदा हमने यहाँ पे बुना था, अब ये एक फंदा यहाँ पे उल्टा है तो उसको अब हम उल्टा बुनेंगे इस तरीके से। बस ध्यान से पकड़िएगा, आपके फंदे ना यहाँ पे छूटें। ये अब दो फंदे सीधे बुनेंगे हम, ये दो फंदे सीधे, धागा आगे, अब दो फंदे यहाँ पे उल्टे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। बुनने वैसे ही हैं, बस यहाँ पे जब ट्विस्ट करने हैं तो इनको हमने थोड़ा सा ध्यान से ट्विस्ट करना है। अब ये दो फंदे सीधे हैं, उसके बाद धागा अपनी तरफ को और ये लास्ट में दो फंदे उल्टे। तो ये हमारा देखिए इस तरीके से हमारा ये ट्विस्ट हो गया यहाँ पर। ये हमने यहाँ पे जो अठारह फंदे थे इनको हमने इस तरीके से यहाँ पे ट्विस्ट बना कर दिया। अब हमने जो आगे जाली है ना, ये जाली अब हमने नहीं डालनी, अब हमने फंदे यहाँ पे घटाना शुरू कर देने हैं। तो अगले ये दो फंदे हम एक साथ बुनेंगे। जैसे हमने यहाँ पे एक फंदा घटाया तो यहाँ पे हमारे ये भी ऐसे घटना शुरू हो जाएगा। अब ये बीच वाली डब्बी है तो इसमें आपने दो फंदे एक साथ बुन लिए, बाकी ये नौ फंदे हैं तो यहाँ पर हमने एक फंदा इधर को भी घटाना है। तो यहाँ पे ये सात फंदे हमारे बीच में रह जाएंगे। तो अभी हमने यहाँ पर बुनने हैं पांच फंदे उल्टे, ये पांच फंदे हो गए। उसके बाद अब ये जो दो फंदे हैं जाली वाला और ये साथ वाला, इसको भी अब हम यहाँ पे एक साथ बुन लेंगे। उसके बाद आगे एक फंदा उल्टा है, बस सेम हमने यही रिपीट पैटर्न यहाँ पे आगे रिपीट करना है। ये यहाँ पे ये देखिए जो ये पैटर्न है इसी को यहाँ पर अब हम रिपीट करेंगे। तो एक फंदा मैंने यहाँ पे उल्टा बुन लिया। अब आगे देखिएगा बाकी फंदे जो हैं इनको अब हमने यहाँ पर इसमें स्टिच ऑर्डर पे डाल देना है आठ फंदों को। तो ये दो चार हो गए, पाँच छः सात और ये आठ। ये देखिएगा दो फंदे सीधे हैं तो उसमें से एक फंदा आगे ये जो दो उल्टे फंदे हैं उल्टे में से जो एक फंदा है उसको हमने यहाँ पर ले लेना है इस तरह से। यहाँ पर भी एक फंदा हमने उल्टा छोड़ दिया और यहाँ पे भी एक फंदा हमारा उल्टा है। तो अब हमने इस उल्टे फंदे को इस उल्टे फंदे के साथ यहाँ पे बुन लेना है, क्योंकि हमारे ये जो फंदे हैं वो इस साइड को चले जाएंगे और इधर वाले फंदे जो हैं वो इस तरफ को आ जाएंगे। अब धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ को, दो फंदे यहाँ पे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे और अब आगे एक फंदा उल्टा। तो अब ये जो फंदे हैं इस तरफ को हो गए हमारे, और अब ये जो फंदे हैं इनको हमने इस साइड को लेके जाना है। तो ये इनको जो यहाँ पर ये उल्टा फंदा है इसको हम देखिए उल्टे के साथ उल्टा यहाँ पे हो गया ना दो फंदे। अब ये दो सीधे इस पे चले गए, दो उल्टे, यहाँ पर दो सीधे और ये एक उल्टा। तो यहाँ पे एक उल्टा है तो एक उल्टा इस सिलाई पे है। अब यहाँ पे ये दो उल्टे हो जाते हैं हमारे पास, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, इनको अब हमने इसे बुन लेना है। ये वैसे ही बुनना है जैसे हम बुनते आ रहे हैं अब तक, दो उल्टे दो सीधे करके, ये दो उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। बस यहाँ पे थोड़ी सी सिलाई टाइट रहेगी तो आप थोड़ा सा इसको ध्यान से बुने। ये दो फंदे सीधे हमारे, धागा अपनी तरफ को, यहाँ पर दो फंदे उल्टे, ये देखिए। तो इस तरीके के फ्रेंड मैंने यहाँ पे दो केवल इसलिए डाली हुई है, वीडियो थोड़ी सी लंबी जरूर हो जाएगी लेकिन आपको समझने के लिए यहाँ पे आसानी हो जाएगी। अब यहाँ पर आगे देखिए जाले वाला फंदा है तो ये हमने यहाँ पर इन दो फंदों को एक साथ बुनना है। से हमने जैसे यहाँ पे से घटाई करी थी ना, वैसे ही यहाँ पर भी अब हमने घटाना शुरू कर देना है। उसके बाद बाकी के फंदे जो हैं इनको तीन फंदों को उल्टा बुन लेना है और लास्ट के दो फंदे इनको सीधा बुन लेना है। तो ये हमारी नाइन्थ रो इस तरीके से हो गई, ये हमने इनको ट्विस्ट कर दिया। अब हम इसकी टेंथ रो पे हैं उल्टी सिलाई में। ये देखिए टेंथ रो हमने किस तरीके से बनानी है। पहले फंदे को स्लिप किया, उसके बाद आगे जो जितने फंदे यहाँ तक दिख रहे हैं इन सबको हमने उल्टा बुनना है, यानी एक दो तीन चार पांच फंदे हमारे ये उल्टे हो जाएंगे। ये पांच फंदे हमारे उल्टे हैं, धागा हम पीछे करेंगे। अब ये अगले वाले हम वैसे ही बुनेंगे जैसे हम बुनते आ रहे थे, बस थोड़ी सी यहाँ पे टाइट रहेगा तो थोड़ा सा ध्यान से बुनिएगा। तो ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ को, यहाँ पे दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ को, दो फंदे उल्टे। बस थोड़ा सा आपने देख के करना है क्योंकि फंदे इधर से उधर हो रखे हैं ना, तो थोड़े समझने में दिक्कत भी हो सकती है। दो फंदे सीधे इस तरीके से। अब धागा अपनी तरफ को, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। ये देखिए इस तरह से। अब ये जो फंदे हैं ना, आगे धागा अपनी तरफ को करना है, अगले ये फंदे यहाँ तक जितने भी फंदे, सात फंदे हैं, इनको हमने उल्टा उल्टा बुन लेना है। इस सिलाई में उल्टी साइड पे आपने घटाई नहीं करनी। तो ये इनको उल्टा बुन लेना है हमने। अब धागा पीछे करना है। अब फिर से हमारे केबल वाले फंदे आ गए हैं, तो यहाँ पे दो फंदे सीधे हैं बैक साइड पे, और धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ को, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड को, दो फंदे उल्टे, और यहाँ पर अब आगे है दो फंदे हमारे सीधे आएंगे। यहाँ पर धागा आगे करेंगे और ये बाकी के सारे फंदे यहाँ पर हम उल्टे उल्टे बुन लेंगे। जितने भी बचे हुए हैं इन सबको उल्टा उल्टा बुन लेना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अब इसकी हम आ जाते हैं यहाँ पे इलेवेंथ रो में, ग्यारहवीं सिलाई में। तो पहला फंदा हमने स्लिप किया, फंदा हमने यहाँ पे सीधा बुना, फिर धागा अपनी तरफ को किया। यहाँ पर देखिए अब हमने ये दो फंदे यहाँ पे उल्टे बुनने हैं। उसके बाद आगे के जो दो फंदे हैं ना, इनको हमने एक साथ बुनना है। अब हम यहाँ पे कटाई शुरू कर दी है तो इस साइड को हमने घटाना है, तो ये एक फंदा यहाँ पे हमारा घट गया। उसके बाद आगे ये दो फंदे उल्टे, दो सीधे, ऐसे ही हमारे ये चलेंगे। अब यहाँ पे देखिएगा ये डब्बी के पास आगे हमारी ये जो बीच में एक, अ, हमारी एक डब्बी चल रही है ना, अ, ये बर्फी शेप की बीच में आएगी। तो इसमें देखिए अब हमने क्या करना है, इनको फिर से घटाना है। पहले भी हमने घटाया था, राइट साइड पे घटाया था, बैक साइड पे हमने नहीं घटाना। तो ये राइट साइड पे हमने घटाया था पहले अपनी, अ, नाइन्थ रो में, फिर टेंथ हमने बिल्कुल प्लेन बुनी। अब यहाँ पे इलेवेंथ रो में फिर से हमने इन दो का एक करना है।
इसमें आपने दोनों तरफ से एक एक फंदा घटाना है। ये देखिए फिर से आगे ना, यहाँ पर ये हमने यहाँ पे घटाई कर दी, उसके बाद हमने तीन फंदे बीच में उल्टे बुने, उसके बाद ये दो का एक किया। तो अब हमारे यहाँ पे पांच फंदे हैं। उसके बाद दो फंदे उल्टे, दो सीधे, एंड तक हमने ऐसे ही बुनना है अगली जाली तक। अब ये देखिए यहाँ पे हम अगली जाली के पास आ गए, तो यहाँ पर भी हमने एक फंदा यहाँ पे ऐसे दो का एक करना है, एक फंदा हमारा यहाँ पे भी घट गया और अगले वाले दो फंदे इनको उल्टा बुनना है, धागा पीछे करना है। लास्ट वाले ए स्टिच, दो हमारे ए स्टिच रखे हैं हमने, उनको सीधा बुन लिया। अब ये देखिए यहाँ पे हमारी ये ग्यारहवीं सिलाई जो है कंप्लीट होती है। बारहवीं सिलाई पूरी उल्टी है, जो उल्टे दिख रहे हैं उनको उल्टा बुनी है, जो सीधे दिख रहे हैं उनको सीधा बुनी है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ट्वेल्थ रो हमारी पूरी ख़त्म हो गई। अब हम आ जाते हैं इसकी थर्टीन्थ रो में, यानी तेरहवीं सिलाई में। तो यहाँ पर फिर से देखिए हमने फंदा घटाना है, दो फंदे पहले वाले पहले को स्लिप करेंगे, एक को सीधा बुनेंगे, धागे को आगे करेंगे और यहाँ पर हमने अब देखिए ये एक फंदा ही उल्टा बुनना है और ये हमारे दो फंदे एक साथ हम आगे इनको बुनेंगे। ये हम घटाई डाल रहे हैं ना, तो दो हमने एक साथ बुन लिया और आगे वाले जो हैं वो वैसे ही बुनने हैं, दो उल्टे आगे दो सीधे। नेक्स्ट जो हमारी आगे डब्बी आएगी घटाई वाली जाली वाला पोर्शन आएगा, उस जगह पे उस जगह तक हमने ये दो उल्टे दो सीधे ही हमने बुनने हैं। अभी देखिए फ्रेंड्स हमारे ये उल्टे सीधे सारे फंदे यहाँ पे हो गए। तो अब हमने यहाँ पर देखिए ये आगे हम इस जगह पे, अब हमने यहाँ पे फिर से दो का एक करना है, दो फंदे एक साथ बुनने हैं और बीच में एक फंदा बचता है उसको हमने ऐसे उल्टा बुन लेना है और आगे के जो दो फंदे हैं उनको भी हमने एक साथ बुनना है, ठीक है। उसके बाद अगले दो उल्टे, ये हमारे केबल वाले फंदे आ जाते हैं, दो उल्टे दो सीधे, ये हमारे ऐसे ही चलते रहेंगे। अब यहाँ पे देखिए ये आगे हम आगे यहाँ पर ये दो उल्टे दो सीधे आगे, इसके बाद ये देखिए हमारा यहाँ पे जो हमने जैसे यहाँ पे घटाई की थी सेम हमने वैसे ही यहाँ पर भी करनी है। तो यहाँ पे दो का एक करेंगे और एक फंदा है उसको ऐसे उल्टा बुन लेंगे और लास्ट वाले दो एज स्टिच हैं उनको सीधा बुनना है हमने इस तरह से। अब उल्टी सिलाई हमारी जैसे आपको दिखेगा वैसे आपने बनाना है, जो उल्टे दिखेंगे वो उल्टे बनाना है, जो सीधे दिखेंगे वो सीधे बनाने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम आगे अब इसकी फिफ्टींथ रो में फोर्टीन रो उल्टी थी वो सारी हमारी ख़त्म हो गई। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ये रो जो है ये भी इम्पोर्टेंट है, थोड़ा सा इसको ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर देखिए दो फंदे हमारे एज स्टिच के चल रहे हैं, एक को स्लिप किया, एक को हमने सीधा बुन लिया। उसके बाद धागा आगे करना है और ये दो का हमने एक कर देना है। अब ये फिर से हमारे पास एक फंदा आ गया, क्योंकि ये डिज़ाइन जो है फिफ्टीन रो का है। अब हमारा डिज़ाइन यहाँ पे क्लोज हो रहा है। उसके बाद दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। अब ये केबल वाले फंदे हैं, इनको आपने वैसे ही बुनना है जैसे आप बुनते आ रहे हैं। ये तो आपकी पूरी स्वेटर में जो भी आपका प्रोजेक्ट होगा उसमें ऐसे ही चलेंगे। अब यहाँ पर देखिएगा आप, ये हमारे पास बच गए हैं यहाँ पे तीन फंदे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अब हमने तीन का एक कर देना है। हम एक फंदे से ही हमने यहाँ पे स्टार्ट किया था, तो अब हमारे पास ये यहाँ पर ये हमारी डब्बी जो है वो क्लोज हो गई। ये देखिए यहाँ पे एक था, फिर से हमने यहाँ पे एक फंदा हमारे पास रह गया। यहाँ पे तीन फंदे बचेंगे, यहाँ पे तीन का एक करना है। तो आपने वीडियो एंड तक देखनी है, बीच में ऐसे छोड़ना नहीं है, नहीं तो आपका डिज़ाइन जो है वो गलत हो सकता है। अब धागा पीछे करेंगे और यहाँ पर जो ये उल्टे सीधे फंदे हैं इन सबको वैसे ही बुनेंगे आगे तक। अब देखिए यहाँ पे भी हम आगे लास्ट में जो हम घटाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये दो बच गए थे, इन दो का हमने एक बना देना है। धागा पीछे करेंगे और यहाँ पर दो फंदे हमारे एज स्टिच के हैं। तो इस तरह से हमारी ये फिफ्टींथ रो जो है वो ख़त्म होती है। इस साइड को आ जाते हैं रॉन्ग साइड को। रॉन्ग साइड वाली जैसे आपको जो दिखेगा वो आपने वैसा ही बनाना है। अब बीच में हमारे पास ये एक बच गया है तो इसको हमने उल्टा बनाना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर बाकी फंदे वैसे ही चलेंगे जैसे हमारे चलते आ रहे हैं उसी तरीके से। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा ये सोलह सिलाइयाँ हमारी ख़त्म हो गई और यहाँ तक हमारा डिज़ाइन जो है ये ख़त्म हो गया। अब आपने दोबारा ये डिज़ाइन जो है इसी तरीके से रिपीट करना है जैसे हमने यहाँ से स्टार्ट किया था। तो एक बार मैं थोड़ा सा यहाँ पे बता देती हूँ कि आपको ये दोबारा स्टार्ट करना है और ये जो केबल है जब आपने घटाई शुरू करनी है तब आपने ये फंदे जो हैं ट्विस्ट करने हैं। तो बीच में ये डिज़ाइन जो है ऐसे ही बहुत सिंपल तरीके से चलेगा और बहुत ही जल्दी जो है वो स्वेटर बनके तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए ये दो फंदे जो हैं हमने कोने वाले उनको सीधा सीधा बुन लिया, एक को स्लिप किया, एक को सीधा बुन लिया। उसके बाद एक फंदा उल्टा बुना। अब हमारी डब्बी दोबारा स्टार्ट हो रही है। तो अब हमने यहाँ पे देखिए एक जाली बनानी है। किनारे किनारे पे आप एक जाली बनाएं अपने बैक पोर्शन में, ठीक है। बाकी मैं ये स्वेटर बना रही हूँ, जो कार्डिगन बना रही हूँ ना, वो आपके साथ मैं शेयर करूँगी। जैकेट बना रही हूँ, लेडीज़ हाफ जैकेट, तो ये आपके साथ मैं शेयर करूँगी जैसे ही ये बन जाएगी उसके बाद आप फिर देख लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए ये दो उल्टे दो सीधे, ये हमारे वैसे ही चलेंगे, दो उल्टे दो सीधे ही चलेंगे, इनको हमने कुछ नहीं करना। यहाँ पे हमने जाली डालना अब स्टार्ट कर देनी है। जब हमारा एक फंदा रह जाता है ना, तो उसके बाद हमने नेक्स्ट जैसे हमने फर्स्ट रो स्टार्ट की थी सेम उसी तरीके से आपने ये दोबारा स्टार्ट कर देना है।
तो ये फंदे हमारे उल्टे सीधे, ये देखिए अब हम आ जाते हैं इस जगह पे, यहाँ पे। तो हमारी फर्स्ट रो एक तरह से स्टार्ट हो गई है यहाँ पे। तो ये एक फंदा है हमारे पास एक, इसके पहले अब हमने एक साइड जाली डालनी है, फिर इसको बुनना है और उल्टा बुनना है, फिर से हमने एक जाली और डालनी है। अब इस एक फंदे के साथ हमने दोनों तरफ जाली डालनी है और बाकी फंदे हमारे वैसे ही चलेंगे, जैसे उल्टे सीधे चल रहे हैं ना वैसे ही चलेंगे। अब जब यहाँ पे आपकी चार जालियाँ हो जाएंगी तब आपने इसको ट्विस्ट करना है और यहाँ से घटाई शुरू कर देनी है। तो ये डिज़ाइन हमारा इतना सा ही है और बहुत प्यारा डिज़ाइन है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें, बहुत खूबसूरत लगता है ये बनाया हुआ। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं एक और वीडियो में जल्दी ही, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, और वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें। Thank you.